दोस्तों आप सेकेंड सेमेस्टर में पहुंच चुके हो और बता देते हैं फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप थे तो वहां पर क्वेश्चंस का लेवल कुछ और था, लेकिन उनका भी जो है पेपर गड़बड़ हुआ है, बहुत से प्रशिक्षुओं का ऐसा कहना है। दोस्तों यहाँ पर सेकेंड सेमेस्टर में जैसे ही आप आ चुके हो तो कुछ लेवल जो है ग्रो हुआ है, बढ़ गया है। तो यहाँ पर बेस्ट मेथड बताएंगे, सभी छात्रों के लिए कोई दिक्कत नहीं है, अब की बार बैक नहीं लगेगी और ना ही पिछली बार लगेगी, इतना भरोसा रखिएगा। दूसरी चीज हम आपको बता देते हैं, पढ़ाने का तरीका अच्छा है, पिछली बार जितना भी पढ़ाया था अच्छा पढ़ाया था। देखिएगा, स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को बिना टाइम के गवाए हुए। पहला क्वेश्चन है कि एक काम को तीस मजदूर करते हैं, कितने दिन में? सोलह दिन में करते हैं। तो बारह मजदूर दोस्तों इस काम को कितने दिन में करेंगे? नॉर्मल क्वेश्चन है। देखिए सभी को एक साथ में लेकर चलना पड़ेगा। अगर आप आ, अच्छे हैं मैथ में तो बहुत अच्छी बात है, आप आगे ग्रो करें, ठीक है, कोई बात नहीं है, क्योंकि सभी छात्रों को लेकर चलना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर एक सूत्र याद रखना दोस्तों, M one D two is equal to, यहाँ पर डी वन क्या है, D one into M two, ठीक है। तो एम वन मतलब जो है आपके मैन आ जाएंगे, मजदूर आ जाएंगे, डी टू में दिन आ जाएगा और डी वन में दिन आ जाएगा और एम टू में फिर से मजदूर आ जाएंगे। तो एक काम को तीस मजदूर, तो मजदूर की संख्या कितनी है, तो तीस मजदूर लिख दिए एम वन की जगह पर हमने। अब डी टू की जगह क्या लिखना है, सोलह दिन लिखा है ये, तो सोलह दिन लिख दिया, ठीक है। तो फिर क्या हुआ कि is equal to D one का मान दिया नहीं, लेकिन बारह मजदूर दिए हैं, तो डी वन लिख दिया इंटू बारह लिख दिया एम टू की जगह, ठीक है। तो हम जैसे ही देखें यहां पर कि अब क्या होगा, अब क्या होगा, तो फिर से देखिए तीस गुणे सोलह बराबर डी वन इंटू बारह, ठीक है। क्या लिखा था, तीस गुणे सोलह बराबर डी वन इंटू बारह। तो डी वन का मान यहां से निकाल सकते हो क्या, तीस गुणे सोलह और अपान में आ जाएगा बारह, तो क्या हो जाएगा, तो यहां से आप काटोगे जब तो दो छंग बारह और इसको काटेंगे दो से पंद्रह बार, और इसको काटेंगे दो तिया छः, इसको काटेंगे दो अट्ठे सोलह, और इसको काटेंगे तीन पच्चे पंद्रह। तो ये जो पाँच है और ये आठ को गुणा करेंगे तो पाँच अट्ठे चालीस हो जाएगा। तो यही तो आया है, देखिएगा यही आया है। तो तीस गुणे सोलह अपान बारह, और इसको ऐसे भी काट सकते हो, चार तियो बारह, चार चकू सोलह, तीस दसामन तीस, दस चौक चालीस। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। समझ में आया ना? तो इस चीज को समझ में आना चाहिए आपको, और एक बार फिर से इसको ट्राई करो। और सूत्र बस यही लगाना है, कौन सा, M one D two is equal to D one M two. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों। दोस्तों सभी प्रशिक्षुओं को अगर कोई भी न्यूज चाहिए है तो जितनी भी बहन हमारी है, भाई हैं हमारे, यहाँ पर जुड़ जाइएगा और सारी न्यूज यहाँ पर अपडेट मिलती है। जितने भी नए बंदे हैं जरा जय हिंद लिख के यहाँ पर कमेंट करें, जय हिंद। जितने भी नए बंदे हैं, नए नया वीडियो देख रहे हैं, ये पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर सारी वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। आप देखेंगे कमेंट बॉक्स में एक आपको लिंक मिलेगी, उसमें सभी वीडियो अपलोड है और ऐसी वीडियो लाते रहेंगे हम आपके पास। ठीक है, तो सबसे तेज चैनल को पाने के लिए यहां पर नीचे सब्सक्राइब का बटन रेड कलर का होगा, दबा दीजिएगा, प्रेस कर दीजिएगा और बेल आइकन को साथ में प्रेस करते रहें, जिससे जो है आगामी वीडियो मिल सके आपको। इस क्वेश्चन को हल करने के लिए इससे एक क्वेश्चन एक नंबर का बनेगा। देखिए इस वीडियो में पांच से सात नंबर आपका बनेगा। तरीका देखिएगा पढ़ाने का और क्वेश्चंस कैसे करते हैं। पांच से सात नंबर को करने के लिए ये आपको एक सवाल दे दिया गया है। इसमें कहता है कि भैया इसको हल करिएगा। तो सबसे पहले अगर ऐसा कोई सवाल आ जाए तो सबसे पहले आप ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। तो तीन दो कितना हो जाएगा, पांच हो जाएगा, और पांच से एक घटा घटा देंगे तो चार आ जाएगा। यानी ब्रैकेट को पहले पूरा हम सॉल्व कर लेंगे। तो तीन दो पांच हो गया, पांच से एक गया चार हो गया। अब हम एक की बारी आती है, अब हम एक को यहां पर जोड़ेंगे तब हमारा पांच आ जाएगा। ठीक है, और अगर यहां पर कुछ भी होता, एक माइनस में होता और जब ब्रैकेट को सॉल्व करते चार आता तो यहां पर आंसर में माइनस तीन हो जाता। ठीक है, राइट। कोई दिक्कत हो तो कमेंट जरूर करें। दोस्तों क्वेश्चन यहां से बहुत बार बना है एक नंबर में, कहता है प्राकृतिक संख्याएं क्या है। अब प्राकृतिक और पूर्ण संख्या में दिक्कत हो जाती है। प्राकृतिक और पूर्ण संख्या आप कंफ्यूज हो जाते हो, जरा यहां पे देख लीजिएगा। प्राकृतिक संख्या स्टार्ट होती है हमेशा एक दो तीन चार डॉट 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 अनंत तक। और जब पूर्ण संख्या की बात करें, पूर्ण संख्या की बात करें और प्राकृतिक संख्या की बात करें तो आज समझ लीजिएगा, कभी मत भूलिएगा, सीटेट और टेट में भी काम आएगा। एक दो तीन चार यानी एक, एक से जो स्टार्ट हो वो प्राकृतिक संख्या है और जो जीरो से स्टार्ट हो वो है पूर्ण संख्या। तो ये वाला स्क्रीनशॉट जल्दी से ले लीजिएगा प्राकृतिक संख्या का, ठीक है, ले लिया होगा। अब आगे चलते हैं पूर्ण संख्या में। पूर्ण संख्या के विषय में आपको लिखना है एक नंबर में, ठीक है, एक नंबर में पूर्ण संख्या जीरो से स्टार्ट होती है। देखिए प्राकृतिक संख्या एक से स्टार्ट हुई, एक दो तीन चार पांच ऐसे करते स्टार्ट हुई ना। अब जैसे ही एक के आगे जीरो लगा दो और वही सीरीज चलती रहे अनंत तक जाए तो इसको बोल देते हैं पूर्ण संख्या। तो सबसे छोटी पूर्ण संख्या कौन सी हो गई, जीरो। और सबसे छोटी, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी हो गई, वो हो गई एक। ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। क्रमागत पूर्ण संख्या ऐसी पूर्ण संख्याएं जो एक क्रम में होती हैं, क्रमागत जैसे एक दो तीन ऐसे, ठीक है, क्रम में होती हैं। दो क्रमागत संख्याओं का अंतर सदैव एक होता है। मतलब क्या है कि जैसे एक दो तीन बोला है कि दो क्रमागत संख्या है ये, इनका अंतर एक होगा हमेशा। तो एक और एक कितना होता है, दो होता है, तो समझ गए।
तीन क्रमागत पूर्ण संख्याओं में पहली और संख्या का योगफल एवं आधा और बीच का, बीच की संख्या होती है। दो पूर्ण संख्याओं के योगफल पर संख्याओं के क्रम का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। दोस्तों कोई दिक्कत नहीं है, केवल बस आप इस पॉइंट को याद रखिएगा हमेशा। और क्रमागत संख्या जो पूर्ण संख्या है एक दो तीन, इनका अंतर बीच का होता है, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। यहां से आपके दो नंबर बन गए। सबसे ज्यादा अपरिमेय और परिमेय संख्या लोग नहीं जान पाते हैं। देखिए हमेशा पूछा जाता है, दो नंबर यहां से बनता है आपका, परिमेय और अपरिमेय संख्या। इस क्वेश्चन से, इस क्वेश्चन, इस वीडियो से आपका बहुत कुछ होने वाला है, आज समझ लीजिएगा। यहां बता देते हैं आपको अपरिमेय संख्या क्या है। अपरिमेय संख्या वो है दोस्तों कि वे सभी संख्याएं जिन्हें पी वाई क्यू के रूप में व्यक्त नहीं किया जाए, मतलब एक बटे दो ऐसी नहीं हो, दो बटे तीन ना हो, ठीक है। तो यहां पर देखने वाली बात यह है कि पी बटे क्यू के रूप में ना हो। और परिमेय संख्या क्या है? परिमेय संख्या हमेशा एक बटे दो के रूप में होगी, दो बटे तीन के रूप में होगी, तीन बटे चार के रूप में होगी, ऐसे परिमेय संख्या होगी। और ये अपरिमेय संख्या के उदाहरण है। और अपरिमेय के संख्या के उदाहरण क्या हो सकते हैं? तीन plus root five, two plus root five इस टाइप में, या टू रूट फाइव इस टाइप में अपरिमेय संख्या के एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन एक नंबर का आपका यहाँ पे बनेगा। जैसे ही आप सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम देंगे उसमें कहेगा इन अंकों में से कुछ अंक आपको दे देगा, कहेगा कि भैया इनको जो है रोमन में लिखिएगा। तो दस को एक्स लिखा जाता है, सात को आपको बोल दिया, सात को पहले लिखोगे बी आई आई यानी बी ड्यूल एक्स, और बीस को लिखेगा ड्यूल एक्स, नाइन को आई एक्स, एक्स आई वी और अड़तीस को इस टाइप में। जरा हमें कोई बताएगा यहाँ पर कमेंट करके कि फिफ्टी को क्या लिखा जाता है रोमन संख्या में। एक नंबर आपका यहां से तय होगा। दोस्तों यहां से आपका दो नंबर से एक नंबर बनने वाला है। संभावना ये रहती है कि आपको केवल आपकी माइंड को चेक करा जाता है कि भैया आरोही क्रम क्या है, अवरोही क्रम क्या है। कुछ संख्याएं दे देगा तो उनको सजाना होगा कि आरोही क्रम में संख्या को सजा सकते हो। देखिए इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन और यहाँ पर आपको बताने वाले हैं कैसे। देखिएगा जो आरोही क्रम है, आरोही क्रम कैसे चलता है, एक दो तीन, यानी आरोही क्रम की एक बार परिभाषा पढ़ लो, दोबारा ना आए। ये चित्र देख रहे हो, ये ऊपर जा रहा है। जैसे हम एक जीने को चढ़ते, सीढ़ियों को चढ़ते चढ़ते छत पे चले जाते हैं तो क्या होता है, पहली चढ़े, दूसरी चढ़े, फिर तीसरी, फिर चौथी, ऐसे हम चढ़े, फिर क्या हुआ, हम एक टॉप पर पहुंच गए। तो यानी एक हुआ, दो हुआ, तीन हुआ, चार हुआ, पांच हुआ, तो यही होता है आरोही क्रम, यानी छोटी संख्या से बड़ी संख्या की ओर जाना। ठीक है, आज समझ में आया? तो इनको दे दिया, अब ये ऊट पटांग संख्या ऐसे दे दी, इनको बोला कि सजाइएगा आरोही क्रम में। तो इनमें सबसे पहले छोटी संख्या देखिए पंद्रह है तो पंद्रह लिख दिया, फिर उसके बाद जो है बीस है, बीस लिख दिया। ठीक है, तो यहां पर आरोही क्रम में सजाना है आपको तो पंद्रह, बीस और इसको दस भी तो लिखना था तो पंद्रह, दस लिखना चाहिए था, फिर बीस लिखना चाहिए था तो पंद्रह हो जाएगा, दस हो जाएगा, फिर बीस हो जाएगा, फिर पैंतालीस हो जाएगा, फिर पचहत्तर हो जाएगा, यहाँ पर दस मिसिंग हो गया, ठीक है, फिर उसके बाद सबसे बड़ी संख्या नब्बे हो जाएगा। क्लियर? याद रखिएगा। आरोही क्रम क्या है, अवरोही क्रम क्या है? अवरोही क्रम ऊपर से नीचे आते टाइम जो चीजें होती हैं, जैसे ऊपर नब्बे है और नीचे हमारा जो है नीचे है सात, तो बड़ी संख्या से छोटी संख्या की तरफ आना ही अवरोही क्रम है। अच्छे से समझाया है, जरा हमें कमेंट करके जरूर बताएँ कि कैसा समझाया है हमने। दूसरी चीज, यहाँ पर हम सभी बहन और भाइयों के कमेंट की प्रतीक्षा करते हैं। जितने भी कैंडिडेट हैं उनसे एक लाइक और सब्सक्राइब की उम्मीद जरूर करते हैं, क्योंकि ये हमारा परिवार है, आप जैसा कहते हो वैसी वीडियो आती है, ठीक है। और जिस जिस पर वीडियो चाहते हो वो वीडियो आई है। ये हमारे सभी यहाँ पर जितने भी प्रशिक्षु हैं, जितने भी हमारा परिवार है भाई और बहनों का, सभी जानते हैं कि हमने उनके लिए क्या-क्या किया है और इसका हमें कोई वो नहीं है, क्योंकि आप जैसा कहते हो वैसा ही मैं करता हूँ, इससे ज़्यादा मैंने कुछ सोचा नहीं है। परिवार अपना बढ़ाना है और लाइव क्लास के लिए यूपी टेट सी टेट चलेंगे, जब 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 तक हम मास्टर नहीं बन जाते हैं तब तक जो है आपका हमारे साथ सफ़र रहेगा। लाइव क्लास चलाने के लिए जल्दी हम आएंगे, जैसे ही हमारा जो है परिवार सौ के हो जाएगा, एक लाख हो जाएगा, ठीक है। तो देखिएगा इस इसमें 80 से स्टार्ट करा है सत्तानवे तक, तो संख्याओं को सबसे पहले अवरोही क्रम में लिखने के लिए सबसे पहले बड़ी संख्या इसमें ढूंढेंगे। तो बड़ी संख्या कौन सी है? सत्तानवे है, फिर जो है 80 है, ठीक है, सत्तानवे हुआ, 80 हुआ, इसके बाद हमने देखा, इसके बाद हम गए यहाँ पर उन्यासी देखा हमने, उन्यासी देखा, फिर सत्तर देखा, और फिर देखा हमने पचहत्तर देखा, और फिर अठारह देखा, ग्यारह देखा, सात देखा, छः देखा, और फिर पाँच देखा लास्ट में। दोस्तों वीडियो जो है यहाँ पर बनाने का मकसद आपका सेकेंड पार्ट जल्दी अपलोड करा जाएगा और साथ में इसके कम से कम दस पार्ट आने वाले हैं, और सारे पार्ट आपको जो है अगर कोई भी वीडियो चाहिए बहुत अच्छे से समझाया गया है, एसएसटी को, विज्ञान को बहुत अच्छे से समझाया गया है। यहाँ पर प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दी जाएगी, सारे वीडियो देख लीजिएगा। बैच से कोई संबंधित नहीं होता है, 2017 बैच या 2018 बैच कोई भी नहीं। वीडियो में केवल इतना होना चाहिए कि ये वीडियो सेकेंड सेमेस्टर की है या नहीं है, तो वो आपके लिए कामगर है। वीडियो को जाते जाते लाइक कर देना और बेहतर स्टडी प्लान के लिए हमें बताते जाएं कि आप किस पर वीडियो चाहते हैं। सुझाव आपके लिए बहुत आमंत्रित हैं, क्योंकि हम वीडियो का सारे कमेंट पढ़ते हैं और लाइक लाइक जो है सभी कमेंट्स करते हैं हम आपके। दूसरी चीज़ हम आपको जवाब भी देते हैं। तीसरी चीज़ आपको यहाँ पर बताना होगा कि वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थोड़ी ही देर में जल्द ही वीडियो आएगी। जय हिंद, जय भारत। पढ़ते रहिए, जिंदगी में टेंशन को कम करिएगा। जितना मुस्कुराते जाएंगे हमेशा लाइफ उतनी ही आसान होती जाएगी। टेंशन कम रखेंगे, बोझ हो, होगा कम, हल्का होगा, जल्दी जॉब लगेगी, ठीक है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।